आज मैं आपको बताने आलो जोब आपको बोटर आइडी कार्ट को आधार कार्ट के साथ लिंक करने के जो साथ लूंज हो चुका है तो आज की डेट से स्टार्ट हो चुका है किस तरह किसे जोब आपको बोटर आइडी कार्ट को आधार कार्ट के साथ लिंक करवाना है कम्प सब्सक्राइब आपको बोड़ने अप्लीकिशन को डाउनलोड करेंगे जैसे आपको बोड़ने अफ्लीकिशन रहा पर को बिटन पर तक हैंगे नेक्स बैटन पर क्लिक करेंगे उसके तरह को एस तरह किसे डिखाए सबसे नीचे के तरफ आपको दो अप्सन देखनी मिलेगा फॉरम 8 है साथ में आपको जो इलेक्टोर रोल ओटनिकेशन फॉरम B6 है जो आपको आधार कार्ट को भॉटर आइडी कार्ट से लिंक करने के लिए जो B6 फॉरम आपको भरना होगा सबसे बिले जो भी आपको फॉरम 8 है जैसे कि फॉरम 8 में जो भी आपको मुबाल नमर को लिंक करने के लिए कुछ आपडेट किया गया है सबसे बिले जो भी आपको फॉरम 8 को किस्ते किसे फिलाप करना आपको मैं बताऊंगा फॉरम 8 पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद सबस्क्राइब पर क्लिक करें अब करें करेंगे उसके आपको मेंसन करना होगा nosso पर qlik करेंगे और सबसे नीची के तरव पेशीड बटन पर qlik करेंगे वक्राइट करने के बाद आपको पको बॉडुटा सा सब नंबर को पूट करना होगा अगर आपके पास आधर का नंबर को नहीं गाल दीजिए उसके बदा आपको सबसे नीचे के तरफ इसको डाउन करेंगे इसको डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे जो भी एपलिकेंट का मुबाइल नंबर जो भी आप मुबाइल नंबर को लिंक करना चाहते है तो मुबाइल नंबर को फूट करेंगे mobile number option पर ठीक है तो यहां पर देख वारे mobile number एप्लिकेंट आपको mobile number लिंक करना चाहते है उसी mobile number को फूट करेंगे mobile number के साथ-साथ में आप यहां पर email id को भी link कर सकते हैं अगर आपको email आपडेट करना चाहते हैं तो मूबाल पर टिक करेंगे नेक्स बटन पर क्लिक करेंगे आपने mobile number लिंक करेंगे जो भी mobile लिंक करना चाहते हैं अपको पूरा दिखाया जाएगा जो प्रिवीव है आपको कुछ मिस्टेक लगता तो आपको सबसे निचे आपको पर क्लिक करेंगे करेंगे Lisa सबसे नेचे कदर देख सकते हैं इलेक्टोर्ल ऑठनिकेशन फोरम बीशिक्स पर क्लिक करेंगे अपने मुबाल नंबर को दर्च करेंगे जो भी आपके मोजुदा मुबाल नंबर है उसके आपको सेंड ओटीपी को फुट करेंगे तो आपके मुबाल पर एक ओटीपी ने लगी तो आपको येस करके नेक्स बटन पर क्लिक करेंगे आया है बोटर पर उसकता आपको आपने बोटर आईडी कार्ट को नंबर को आपको यह पर पूट करेंगे उसकता आपको आपना जो भी इस्टेट है आपने स्टेट को सेलेक्शन करेंगे उसकता आपको फेच तो सबसे नीचे ओली बॉक्स में टिक मार करेंगे चले मेरे पास आधार काट है तो यहां पे मैंने आधार काट नंबर डाल दिया उसके आपको यह पर सबसे नीचे तरब इसको डान करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं आपको अच्छी तरह से अपने डीटिल को चेक करें ना आपको यहां पर एक प्रिव्यू दिखाई दिने लगी जो भी डीटिल सही है आपको यहां पर आच्छी तरह से चेक करना अगर आपको यहां पर सही है तो कंफरम एकन पर क्लिक किजिए अगर आपको यहां पर कुछ वी औरकुष भी आपको सुदार कर देंगे कैसे अे अब कर से हैं को यह जुद अब